तालिबान ने भले ही जबरन अफगानिस्तान पर अपना शासन कायम कर लिया हो, लेकिन उनकी आर्थिक स्थिति बहुत ही निचले स्तर पर पहुँच गई है। जल्द उनके बैंक खातों में मक्खियाँ भिनभिनाने की नौबत आ सकती है। ऐसा इसलिए क्योंकि अफगानिस्तान की 10 अरब डॉलर की संपत्ति को हासिल कर पाना टेढ़ी खीर होगी। आपको बता दें कि द अफगानिस्तान बैंक ने इस रकम को छुपा दिया है। जी हाँ, सूत्रों की माने तो अफगानिस्तान ने अपनी ज़्यादातर संपत्ति देश से बाहर रखी है। इसी के चलते तालिबान इतनी आसानी से अफगानिस्तान की सेंट्रल बैंक की चौहत्तर दशमलव छब्बीस हज़ार करोड़ की रकम हथिया नहीं पाएगा। आपको बता दें कि अमरीकी राष्ट्रपति जो बाइडेन के एक अधिकारी ने कहा, अफगान सरकार के रिजर्व बैंक की अमेरिका में जो भी संपत्ति है उसे तालिबान को नहीं दिया जाएगा। डीएबी के पास 10 अरब डॉलर की रकम के साथ साथ एक दशमलव तीन अरब करोड़ का सोना और छत्तीस दशमलव दो करोड़ डॉलर की विदेशी मुद्रा जमा है। आशंका है कि अफगान खजाने पर कब्जा कर पाना तालिबान के लिए उतना आसान नहीं होगा जितना देश हड़पना रहा।